राधे राधे दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बनाकर दिखाऊंगी kumhda ki Barfi किस तरीके से बनाई जाती है, जमाई जाती है, जिससे कि आपके बढ़िया परफेक्ट पीसेस बने। सबसे पहले तो ये कुम्हड़ा देख लीजिए, जिसे आप इंग्लिश में ash gourd बोलते हो और कई जगह इसे कुम्हेड़ा बोलते हैं। कई सारे लोग इसे safed kaddu या petha भी बोलते हैं। वैसे petha एक डिश है जो कि इसी फल से बनती है। petha इसका नाम नहीं है, इसका नाम कुम्हड़ा या कुम्हेड़ा ही है, या फिर आप safed kaddu कह सकते हो इसको। यहाँ पर मैं ससुराल में थी तो हमारे यहाँ तो ये खेतों में बोया जाता है, यानी इसकी खेती होती है और इसी टाइम पर लगभग दिवाली से पहले ही इसको कटाई, मतलब इसके फल तोड़ के रखे जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कम से कम दस किलो का ये फल है, जिससे मैं थोड़ा सा हिस्सा कट करके निकाल रही हूँ। तो आप सोच रहे होगे कि मैंने इतना ज़्यादा घूंघट क्यों कर रखा हुआ है। एक्चुअली ये कुम्हड़ा का जो ये सफ़ेद वाला हिस्सा आप देख रहे हो ना, ये अगर घर पे भी अगर आप करते हो ऐसा सब, तो या तो आप इसे अच्छे से धुल लो, लेकिन इसका जो वाइट वाला हिस्सा है वो अगर हाथों में लग जाता है तो आपकी स्किन थोड़ी देर के लिए बहुत ही ज़्यादा अजीब सी रहती है। प्लस मैं इसे इसी वजह से, इसमें काफ़ी ज़्यादा पानी और बीज रहता है, तो मैंने सोचा थोड़ा सा इसे बाहर जो गाँव में बरामदा होता है ना, वहीं पर मैं कट कर रही हूँ। और मेरे घर में चल रहा है कंस्ट्रक्शन का काम, तो वहाँ पे कई सारे लोग हैं, गांव के हैं, लेबर और मिस्त्री वगैरह, तो उनकी वजह से मैंने थोड़ा सा घूंघट कर रखा हुआ है। और इसे काटना काफ़ी हेक्टिक होता है और अभी इस समय मेरे घर पे जितने भी बड़े लोग हैं वो सब बिजी हैं, नहीं तो मैं उन्हीं से ही कटवाती हूँ इतना बड़ा फल। तो मुझे काफ़ी मेहनत करनी पड़ी, तो हंसिया का यूज करना पड़ा, चाकू तो काम नहीं कर रहा था इसमें। तो थोड़ा सा हिस्सा मैं कट कर लेती हूँ जितना भी। वैसे ये आजकल सिटी में भी, मार्केट में जहाँ भी आपको दिखे तो आप ले ज़रूर लें। देखो ये कुछ हिस्सा ख़राब ही है तो मैं इसे हटा दूँगी। जहाँ भी मिले आप ले लेना। वैसे तो इसकी बहुत सारी रेसिपी बनती है, मैं भी आपके साथ में कुछ रेसिपी शेयर करूँगी। बाकी ये हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, वेट लॉस वगैरह के लिए। तो मेरा जो दूसरा चैनल है को क्रिएटिव Rashmi Sachan का, आप वहाँ पर जाके वेट लॉस की वीडियो देख सकते हो, जहाँ पर आपको ये petha से रिलेटेड वीडियो भी आगे देखने को मिलेगी, यानी कुम्हड़ा का वीडियो भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर इसका छिलका उतार लेंगे, काफ़ी मोटा छिलका होता है, लेकिन इसे छीलना बहुत आसान होता है। तो जब भी लौकी नहीं मिल पाती है ना, तो हमारे यहाँ पहले ये कुम्हड़ा की ही बर्फ़ी बनाई जाती थी। गर्मियों सॉरी दिवाली के टाइम पे तो जो हमारे कानपुर साइड के लोग हैं वो अच्छे से जानते होंगे कि लौकी की बर्फ़ी बनना तो मस्ट है, लेकिन जब से हमारे यहाँ ये कुम्हड़ा की खेती होने लगी तो हम लोग इसकी भी बर्फ़ी खूब बनाते हैं। और कुम्हड़ा ऐसा फल है जिसको आप पूरे साल तक स्टोर करके रख सकते हो और पूरे साल में जब मन चाहे आपका तब इसे कट करके आप इसकी बर्फ़ी बना सकते हो। लेकिन उसके लिए आपको छोटा फल रखना पड़ेगा, बहुत बड़ा फल रहेगा, एक बार कट गया तो जल्दी ख़राब हो जाता है। इसके टुकड़े छील करके आपने पहले धो लेने हैं, फिर हम इसे कद्दूकस करेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो के लगभग जो है कुम्हड़ा लिया था, जिसको मैंने कद्दूकस किया हुआ है। अब इसे हम पानी से अच्छी तरीके से धो लेंगे। आप चाहें तो इसका जो पा, बिना पानी से धोए भी इसका हमें पानी निकालना पड़ता है, क्योंकि कुम्हड़ा में बहुत ज़्यादा पानी होता है। तो वैसे मैंने यहाँ पे पानी से धोया है, आप बिना धोए भी इसको निचोड़ सकते हो। उसके लिए आपको पहले ही petha को अच्छे से धोना पड़ेगा, यानी कद्दू को अच्छे से धोना पड़ेगा।
तो उसको वो जो जूस निकलेगा उसे आप फेंक फेंकने की बजाय पी भी सकते हो, क्योंकि जो कुम्हड़ा का जूस होता है वो बहुत ही ज़्यादा हेल्थ के लिए आपके बहुत अच्छा रहता है। तो सबसे पहले चलो हम अपनी बर्फ़ी पे आते हैं। कद्दूकस करके पानी से अच्छे से धो करके, जिससे कोई डस्ट वगैरह, पानी से इसलिए मैंने धोया क्योंकि मेरा मन नहीं भर रहा था, क्योंकि कुम्हड़ा की वो जो सफ़ेद सफ़ेद पाउडर सा होता है ना बाहर का, वो हाथों में लग जाता है। तो ये देखो अच्छे से इसका पानी निकाल दिया। पानी निकालना इसलिए ज़रूरी है जिससे हमारी जो मिठाई बनाने में टाइम है ना बहुत कम लगेगा और मिठाई हमारी अच्छी बनेगी। अब हम क्या करेंगे, निचोड़ने के बाद इसे नाप ज़रूर लेंगे। तो मेरे पास यहाँ एक कटोरा है इस तरीके का, तो देखो यह थोड़ा सा खाली है, इतना हमने यहाँ पे कुम्हड़ा लिया हुआ है। काफ़ी सारा कुम्हड़ा हमने कद्दूकस किया था तब इतना निकला है। अब कढ़ाई ले लेंगे भारी तले की, एक चम्मच डालेंगे इसमें घी और हमने ये जो ग्रेट किया हुआ जो हमारा कुम्हड़ा है इसको डालेंगे। अब बराबर चलाते रहेंगे कुम्हड़े को हाई फ्लेम पर। बहुत ज़्यादा देर तक इसको हमें नहीं पकाना, सिर्फ दो मिनट घी में इसे भूनेंगे। और इसके बाद हमने जिस कटोरे से कुम्हड़ा नापा था ना, उसी कटोरे से हमें शक्कर लेनी है, यानी चीनी लेनी। तो जितना भर के कुम्हड़ा था उतना ही भर के हमने शक्कर ले ली है। और बस अब हम गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे, चलाते जाएंगे जब तक जो हमारी चीनी है ना वो मेल्ट ना हो जाए और सारा जो पानी है ना इसका एक्स्ट्रा वो सूख ना जाए। ये आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। अच्छा, जो चीनी थी ना गांव में इस बार जो मिली थी, जो पापा लाए थे, उसका कलर हल्का सा रेड था, यानी कि बहुत ज़्यादा सफ़ेद चीनी नहीं थी। तो उस वजह से भी मेरी मिठाई का कलर उतना सफ़ेद नहीं हो पाया, नहीं तो बहुत ज़्यादा अगर बिल्कुल साफ़ चीनी होती ना तो बहुत अच्छा सा बनता। अब यहाँ पर जितना हमने कुम्हड़ा लिया हुआ था ना, उसका जस्ट मैंने आधा उसी कटोरे से नाप के यहाँ पे खोया ले लिया है। आप खोया की मात्रा कम भी कर सकते हो। थोड़ी सी मैंने इलायची डाली हुई है यहाँ पे। इलायची का जो ऑप्शन है वो टोटली, यानी कि आप चाहो तो ना भी डालो। अब आप देख सकते हो इसे मैं बराबर खोया डालने के बाद कम से कम छः से आठ मिनट तक भून रही हूँ। अगर क्वांटिटी आपने काफ़ी ज़्यादा बनाई है तो आपको ज़्यादा देर तक भूनना पड़ेगा। गैस की फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया। अब मैं इसे बराबर चलाती रहूँगी क्योंकि अब ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है और जो चीनी है ना वो वापस से क्रिस्टलाइज होने लगी है, यानी कि जब आपको शक्कर दिखने लगे कढ़ाई में थोड़ी थोड़ी सी वाइट वाइट साइड पे लगने लगेगी तो आप समझ जाओ कि ये जमाने के लिए तैयार है। एक कोई भी प्लेट या ट्रे ले लो, उसमें आप थोड़ा घी ज़रूर लगा लेना इस तरीके से, और इसी में मैं जमाऊंगी तो बहुत जल्दी ये बन जाती है इस तरीके से। इसमें पानी जितना कम रहेगा, जितना अच्छे से आप कपड़े से पहले इसे निचोड़ोगे उतना इसे पकाने में समय कम लगेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो जब इस तरीके से ये गाढ़ी गाढ़ी हो जाए ना तो खोया डालने के बाद आप लो फ्लेम में इसे पाँच दस मिनट तक ज़रूर पकाना। इसे कुछ भी चेक वगैरह नहीं करना रहता है, बस आप पाँच दस मिनट लो फ्लेम पे बराबर चलाते हुए पका लो। जैसे ही ये थिक हो जाए ना बर्फ़ी, थोड़ी सी आपको खुद समझ में आने लगेगी कि गाढ़ी हो गई है, बस तब आप इसे जमा लो।
और यहाँ पे आप चीनी की मात्रा कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हो। अगर चीनी बहुत कम रहेगी तो हो सकता है कि जमने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सके, हो आए, यानी कि ये उतने अच्छे पीसेस ना बने। देखो अच्छे से चिकना करके इसे छोड़ दिया मैंने। जैसे जैसे ठंडी हुई है ना, ये इसका कलर देखो कितना सफ़ेद हो गया है। और अब मैं आपको इसके पीसेस कट करके दिखाती हूँ। सिर्फ एक से डेढ़ घंटा हुआ है इस बर्फ़ी को जमाए हुए और देखो कितने सुंदर पीसेस कितनी अच्छी तरीके से कट के तैयार होंगे। और दिवाली पर ही मैंने ये बनाई है kumhda ki Barfi, लौकी की भी बर्फ़ी बनाई है, उसका भी वीडियो चैनल पर और मेरे फेसबुक पेज रेसिपी जोन पर अवेलेबल है, आप जाकर देख सकते हो। बस आप चाहो तो, वैसे मैंने इसको बिल्कुल ट्रेडिशनल स्टाइल बनाया है, जैसा मैं बचपन से देखती आ रही हूँ, जैसा बचपन से मम्मी लोग बनाती आ रही हैं वैसे ही बनाया है। आप चाहें तो इसमें अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट डाल सकते हो, चांदी का वर्क लगा सकते हो, इसके ऊपर अपने हिसाब से गार्निश कर सकते हो। लेकिन बचपन की जो स्वाद और बचपन की यादें ताज़ा करनी हो तो आप ऐसे ही बनाना जैसे आपके यहाँ बचपन में बनती थी। तो मैंने उसी तरीके से बनाया है। आप दे, देख सकते हो बहुत ही ईजिली इसका जो पीस है वो निकल के यहाँ पे आ रहा है। तो आप इस तरीके से लौकी की भी बना सकते हो बर्फ़ी और कुम्हड़ा की भी बना सकते हो। आपने इससे पहले कभी kumhda ki Barfi खाई है या नहीं खाई है मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके, और जब भी मौका मिले तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरे फेसबुक पेज को ज़रूर फॉलो कर लेना, Cook with Rashmi Sachan और रेसिपी जोन दो पेज हैं मेरे, तो आप जाकर वहाँ पे चेक कर सकते हो। सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो कैसी लगी आपको ये, और जिन लोगों को जो वीडियो दिवाली से पहले देख रहे हैं उनको दिवाली की बहुत।